Welcome back. Bitcoin का करंट प्राइस 39,175 डॉलर के करीब है और क्रिप्टो मार्केट ने सुपर फास्ट रिकवरी दिखाई है, यानी कि 34,500 डॉलर से सीधा 40,000 डॉलर तक चला गया। हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि ये जो पंप आया है ये स्कैम पंप है, रियल पंप है। इसके अलावा हम बात करेंगे कि अभी क्या कर सकते हैं, रसिया की जो अपडेट है वो क्या है, इंडिया को लेकर के एक बड़ी अपडेट सामने आई है, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए इतनी इंपॉर्टेंट होने वाली है जितनी कि हर वीडियो होती है, क्योंकि अगर आपने हमारी लास्ट वीडियो देखी होगी जब हम 35,000 डॉलर पे थे, तब मैंने आप लोगों के साथ एक वीडियो शेयर किया था, स्ट्रेटजी शेयर किया था, वो स्ट्रेटजी बहुत ज़बरदस्त वर्क किया। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, हम उसके बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले cryptocurrency के राजा यानी कि बिटकॉइन के बारे में बात करें, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है पूरा मार्केट बिटकॉइन पे। तो आपको दिख रहा होगा बिटकॉइन एक ऐसे स्ट्रक्चर में बंधा हुआ है जो कि बहुत आसान कर देता है लोगों को समझना कि बिटकॉइन कहाँ से कहाँ जाएगा। आपको दिख रहा होगा 43,500 से हम नीचे आए, यहाँ पे रुकने की कोशिश की जो कि 39,300 डॉलर है। जब उसको तोड़ करके हम नीचे आए तो बहुत ज़्यादा नीचे आए, फिर ऊपर गए, उसको टेस्ट किया, फिर नीचे आए, फिर ऊपर गए, टेस्ट किया, नीचे आए, फिर ऊपर गए, टेस्ट किया, नीचे आए, यानी कि चार बार हम टेस्ट कर चुके हैं। अब नीचे आया, जैसे उसको ब्रेक किया प्राइस बहुत तेज़ी से ऊपर आया, फिर धीरे धीरे नीचे आया, यहाँ पे रुका, जैसे इसको तोड़ा प्राइस बहुत तेज़ी से नीचे गया, फिर ऊपर जाने टाइम एक बार टेस्ट किया, फिर नीचे आया, फिर वहाँ पे टेस्ट कर रहा है। यानी कि ये जो जोन बना के रखा है ना मैंने 39,300 डॉलर का जोन, जो कि आपको टेलीग्राम पे भी बताया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ बार इसको टेस्ट कर चुका है। तो अगर इसको ऊपर जाना है तो 39,300 डॉलर के ऊपर कैंडल क्लोज करना होगा, तब हम 40,500 एंड 41,500 से लेकर के 42,500 डॉलर के जोन में जा सकते हैं। नहीं तो जैसे कि हर बार यहाँ से नीचे आता है, नीचे आता है, इस बार भी यहाँ से फिर से धीरे धीरे नीचे जाना शुरू हो जाएगा। तो बिटकॉइन का स्टैंड बहुत ही क्लियर है, 39,300 का एरिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है मैंने आपको प्राइस ग्राफ में समझाया। तो अगर आपने डीप में कुछ खरीदा है और आप अच्छे खासे प्रॉफिट में हो तो मैं आपको बोलूँगा कि आप स्टॉप लॉस शिफ्ट कर सकते हो, या फिर अगर पार्शियली प्रॉफिट बुक करना चाहो तो कर सकते हो। इसके बाद अगर ऊपर कंफर्म कर लेता है सपोर्ट तो फिर से आप वहाँ पे खरीदारी कर सकते हो। अब हम कंटिन्यू करते हैं वीडियो, उससे पहले कि आपको एक वीडियो क्लिप दिखा दूँ।
सबसे पहले बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट सवाल के बारे में जो कि बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं अभी के टाइम पे, और वो सवाल ये है कि काफी ज्यादा लॉस में हूँ, क्रिप्टो को छोड़ दूं, कहीं और पैसा लगाऊं या फिर पैसे को निकाल करके बैंक में वापस रख दूं लॉस में सेल करके। तो उसके लिए मैं एक ही चीज बोलूंगा कि इस सवाल का जवाब सिर्फ और सिर्फ आप ही दे सकते हो। क्यों? क्योंकि आप खुद से ये चीज पूछो कि आप cryptocurrency में क्यों आए थे। ऑब्वियसली मैक्सिमम लोग प्रॉफिट बनाने के लिए ही आते हैं cryptocurrency में या फिर किसी फाइनेंशियल मार्केट में। तो जब आप प्रॉफिट बनाने के लिए आए थे तो फिर आप लॉस लेकर के वापस जाओगे तो फिर इस पर आपके जो फ्यूचर के लिए आपकी मेंटालिटी है उस पर असर पड़ेगा कि कहीं आपने पैसे इन्वेस्ट किए, आपका बहुत सारा पैसा लॉस हो गया, तो फिर आने वाले टाइम में इससे आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो जो मोटिव लेकर के, मिशन लेकर के क्रिप्टो में आए थे उसको बीच रास्ते में क्यों छोड़ना, राइट। अब ऐसा तो नहीं है कि पूरी जिंदगी में कभी क्रिप्टो में प्रॉफिट नहीं होगा, बिल्कुल होगा, समय लगेगा, लेकिन आप अगर अभी हार मानना चाहते हो तो वो आप पे डिपेंड करता है।
तो आपने वीडियो क्लिप में देखा, मैंने साफ साफ आपको बोला था कि जब आप क्रिप्टो में प्रॉफिट बनाने के लिए आए हो तो फिर लॉस लेकर के वापस क्यों जाना, इतनी जल्दी मिशन से हार क्यों मानना है, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि लाइफ लॉन्ग कभी प्रॉफिट नहीं होगा। और वो बात बोले मुझे सिर्फ एक दिन हुआ है, मेरी जो सेकंड लास्ट वीडियो है उसका क्लिप था ये, और वहाँ से मार्केट ने बहुत तगड़ा रिकवरी दिखाया है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि क्रिप्टो में पंप एंड डंप जो है वो एक पार्ट है क्रिप्टो का, तो कभी भी आपको पंप में बहुत ज़्यादा लालच नहीं करना है कि पंप कर रहा है पंप कर रहा है आप सब कुछ खरीद लो, या फिर जब ये मार्केट गिरता जाए तो बहुत ज़्यादा डरना नहीं है कि सब कुछ बेच दो, ठीक है। आपको कामली बिल्कुल आसान तरीके से शांतिपूर्वक आपको डिसीजन लेना है, रिस्क को मैनेज करना है और इस क्रिप्टो मार्केट के वॉलेटिलिटी का मज़ा लेना है। हम बात करते हैं इंडिया से cryptocurrency को लेकर के जो न्यूज़ आई है उसके बारे में। सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से सीधा सीधा कहा है कि आप बताओ cryptocurrency के लिए आपका क्या स्टैंड है, क्या cryptocurrency लीगल है या फिर इलीगल है। अगर हम बात करें राइट now तो करंटली कोई रेगुलेशन नहीं है और ना ही कोई बैन है, यानी कि इंडिया में cryptocurrency का इस्तेमाल हो रहा है, हो सकता है, इसके लिए कोई रूल रेगुलेशन अभी तक नहीं आया है। तो सुप्रीम कोर्ट ने एडिशनल सॉलिसिटर जनरल साहब से पूछा कि आप बताइए सरकार क्या सोचती है cryptocurrency के बारे में, उसका स्टैंड क्या है। और सरकार ने प्रीवियसली स्टेटमेंट दिया हुआ है फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने कि जब तक हमारी कंसल्टेशन पूरी नहीं हो जाती हम कोई भी स्टैंड नहीं ले सकते cryptocurrency को लेकर के। अब ये जो न्यूज़ है दो मैटर में इंपॉर्टेंट हो जाती है। मैटर नंबर वन की रिसेंटली हाई कोर्ट ने भी cryptocurrency को लेकर के गवर्नमेंट से स्टैंड पूछा था कि आप क्या चाहते हो, राइट। एंड अब सुप्रीम कोर्ट पूछ रहा है तो गवर्नमेंट पे धीरे धीरे प्रेशर का बिल्डअप होगा कि गवर्नमेंट बहुत जल्द रेगुलेशन ला सकती है या फिर अपना स्टैंड क्लियर कर सकती है कि वो cryptocurrency के बारे में क्या सोचते हैं, क्योंकि टैक्सेशन के बाद cryptocurrency को लेकर के इंडियन गवर्नमेंट की ऑफिशियल न्यूज़ कुछ भी नहीं आई है। दूसरा इंपॉर्टेंट ये है कि ये जो मामला चल रहा है वो स्कैम से रिलेटेड है। सुनवाई जो चल रही है जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट ने एडिशनल सॉलिसिटर जनरल साहब से ये पूछा, वो मामला चल रहा है 87,000 बिटकॉइन यानी कि 20,000 करोड़ से भी ज़्यादा के बड़े स्कैम को लेकर के, जिसमें कि भारद्वाज परिवार एक्यूज्ड है। और गेन बिटकॉइन का ये मामला इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि काफ़ी सारे लोग क्रिप्टो में नए आए हैं और पूरा क्रिप्टो मार्केट नया है, तो यहाँ पे नए नए तरीके से स्कैम होता है। तो आप लोगों को बचाने के लिए मैं आपको सिर्फ दो चीज़ें बताऊंगा जिससे कि आप किसी भी क्रिप्टो स्कैम से बच सकते हैं। और अभी रिसेंटली ही एक न्यूज़ आई थी जिसमें कि नागपुर पुलिस ने ऑलमोस्ट 40 करोड़ क्रिप्टो में पर्दाफाश किया था, ठीक है। तो ये जो स्कैम हो रहा है उससे बचने का दो तरीका है। तरीका नंबर वन, आपका पैसा है, आपकी जिम्मेदारी है, किसी पर भी विश्वास मत करो, इवन मुझ पे भी नहीं करो, किसी भी इन्फ्लुएंसर पे विश्वास मत करो।
क्यों ऐसा बोल रहा हूँ? क्योंकि हमारे नाम से फेक चैनल बनाए जाते हैं टेलीग्राम पे, व्हाट्सएप पे, ठीक है, और लोग हम पे विश्वास करके उनको पैसे दे देते हैं, जबकि हम हज़ार दफ़ा वीडियो में हर जगह बोल चुके हैं कि हम आपसे एक रुपये नहीं लेते, ना इन्वेस्टमेंट के नाम पे, ना आईडीओ के नाम पे, ना भी किसी के नाम पे। तो किसी को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ये पता होगा कि पैसा आपका है तो जिम्मेदारी आपकी होगी, उसको प्रॉफिट में और लॉस में सिर्फ आप ही ला सकते हो। इसीलिए दूसरों से पैसे को बढ़ाने की उम्मीद जो है वो छोड़ दो। दूसरी चीज़, अगर आप कोई एप्लीकेशन वगैरह यूज़ कर रहे हो जो कि आपको फिक्स्ड रिटर्न दे रहा है, यानी कि इतने दिन में पैसा इतना हो जाएगा, इतने दिन में पैसा इतना हो जाएगा, रेफरल इनकम आ रही है, तो वो सभी एप्लीकेशन जो है वो थोड़े से रिस्की हो सकते हैं। इसीलिए वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ रिस्की पैसा ही डालो, क्योंकि बहुत सारे लोग रिस्क लेना चाहते हैं। इसीलिए मैं ये नहीं बोलूँगा कि हाँ उसको छोड़ करके अनइंस्टॉल कर दो, लेकिन हाँ ये ज़रूर बोलूँगा वहाँ पे रिस्की पैसा डालो और जैसे ही आपका इन्वेस्टमेंट वाला पैसा वापस आए उसको चुपचाप से अपने बैंक अकाउंट में या फिर अपने वैलेट में ले आओ और बाकी का जो प्रॉफिट है उससे आगे अर्निंग करते रहो। लेकिन अगर आपको उस एप्लीकेशन के बारे में पहले से पता चल गया कि ये इलीगल है, उसको यूज़ मत करो, क्योंकि आप प्रॉब्लम में आ सकते हो। बहुत सारे लोग कहते हैं कि रिस्क है तो इश्क है, तो उसके लिए सिर्फ एक ही चीज़ बोलूँगा, रिस्क इतना ही लो कि बाद में आप इश्क करने के लायक बचो। चलिए हम वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। अब हम बात करते हैं कि किस तरीके से cryptocurrency और बिटकॉइन की जो डिमांड है वो रसिया में, यूक्रेन में बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, खासकर रसिया में। रसिया में जो भी सैंक्शंस लग रहे हैं, सैंक्शंस का क्या मतलब होता है मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में बताया है कि जब कोई दूसरा देश आपके साथ व्यापार बिजनेस करना बंद कर देगा या फिर आपको लिमिट कर देगा कि आप इतना तक ही ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, या फिर आपके बैंक को लिमिट कर देगा, यानी कि अल्टीमेटली अगर इंटरनेशनल लेवल पे आप पे रिस्ट्रिक्शन लगाया जाएगा तो वही मतलब होता है सैंक्शंस का। तो रसिया पे बहुत सारे जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, ठीक है, बहुत सारी कंट्रीज़ ने इस पे सैंक्शंस लगाया है और सैंक्शंस की धमकी हर दिन आ रही है। तो यहाँ पे इसका जो इम्पैक्ट है वो बिटकॉइन की वजह से कम होता हुआ दिख रहा है। क्यों? क्योंकि इसके पास एक ऑप्शन है, रसिया में बिल भी पास होने वाला है कुछ टाइम में कि बिटकॉइन को लीगल करना है, नहीं करना है, रेगुलेट करना है किस तरीके से। और बिटकॉइन का जो ट्रांजैक्शंस है वो एनोनिमस होता है, यानी कि आप ट्रांजैक्शन को तो देख सकते हैं कितना हुआ कैसे हुआ, लेकिन ये नहीं देख सकते कि कौन कर रहा है क्या कर रहा है। और अगर कोई दो लोग व्यापार करना चाहे, यानी कि यूएस का एक बंदा व्यापार करना चाहे रसिया के एक बंदे से, तो उसे सैंक्शंस का डर नहीं होगा कि हमारे बैंक में पैसा रुक जाएगा या क्या हो जाएगा। वो सीधा एक दूसरे से क्रिप्टो को ट्रांसफ़र कर लेंगे। और अगर अकाउंट को फ्रीज करने की बात आएगी तो किसको फ्रीज किया जाता है? बैंक अकाउंट को। क्रिप्टो अकाउंट अगर वो एक दूसरे का कोई प्राइवेट वैलेट यूज़ करेंगे या कोई डिसेंट्रलाइज वैलेट यूज़ करेंगे तो उसका वो अकाउंट फ्रीज नहीं होगा, जिसके वजह से बिटकॉइन का डिमांड रसिया में काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहा है। और यूक्रेन की अगर हम बात करें तो वहाँ पे जो लोगों को मदद पहुंचाई जा रही है, डोनेट किया जा रहा है चीज़ें, वो भी बिटकॉइन में किया जा रहा है। तो यहाँ से ये जो वॉर की सिचुएशन है, यहाँ से भी बिटकॉइन के लिए कुछ ना कुछ पॉजिटिव निकल के आ रहा है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप सुपर डुपर पॉजिटिव हो जाना कि हाँ cryptocurrency मार्केट यहाँ से हंड्रेड के जाने वाला है अगले महीने में और अपना हंड्रेड परसेंट पैसा एक बार में लगा देना, ठीक है। कुछ भी हो सकता है cryptocurrency मार्केट में, लेकिन आपको हमेशा अपने रिस्क के कैपेसिटी को जानना होता है। और मैंने आप लोगों के लिए एक नहीं बल्कि दो से तीन वीडियो बना दिया है, किस तरीके से डीसीए करना है, किस तरीके से आपको एवरेज आउट करना है और ऐसे मार्केट में किस तरीके से प्लान करना है, मैंने पेन पेपर पे लिख करके समझा दिया है, तो आप उसको ज़रूर से ध्यान देना। बात करें युद्ध का क्या माहौल है, वॉर का जो सिचुएशन है, वॉर के सिचुएशन में कोई भी राहत देखने को नहीं मिली है। इंडियन स्टूडेंट जो थे वो धीरे-धीरे वहाँ से निकल करके इंडिया वापस आ रहे हैं, वो एक अच्छी बात है। बाकी यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में जो रिजोल्यूशन डाली गई थी रसिया के खिलाफ कि रसिया जो भी कर रहा है ये गलत है, तो रसिया साहब के पास है वीटो पावर, उसने बोला तुम लोग को जो करना है करो, हमसे कोई मतलब नहीं। उसने उस रिजोल्यूशन को रद्द कर दिया। काउंसिल के 15 मेंबर्स में 11 मेंबर्स ने रसिया के खिलाफ वोटिंग किया कि यस रसिया पे कड़े कदम उठाने चाहिए। बाकी जो 4 मेंबर्स थे यूएई, इंडिया, चाइना, अल्बेनिया, इन सभी ने अबस्टेंड कर दिया, यानी कि वोट नहीं किया, ना पक्ष में ना विपक्ष में, किसी भी साइड वोट नहीं किया। बाकी वीटो पावर की वजह से रसिया को कोई इम्पैक्ट इसका नहीं पड़ा। अगर हम बात करें कि युद्ध का माहौल सेम है, बमबारी अभी तक हो रही है, एयर स्ट्राइक अभी तक हो रहा है, कोई राहत का माहौल नहीं है, लेकिन वहाँ के जो प्रेसिडेंट है यूक्रेन के, ये हार नहीं मानने वाले हैं। इनका कहना है कल भी हम अकेले लड़ रहे थे, आज भी हम अकेले लड़ रहे हैं। दुनिया की जो बड़ी बड़ी पावरफुल देश है वो चुपचाप से अपने साइड से देख रही है और सिर्फ बोल रही है, कोई मदद के लिए सामने नहीं आ रहा है और हम आखिरी दम तक लड़ेंगे। यूएस ने यूक्रेन के प्रेसिडेंट को ये तक कहा था कि आपको हम वापस बुला लेंगे, आप अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ वहाँ से निकल जाओ, लेकिन प्रेसिडेंट ने कहा कि हम अपने देश को छोड़ करके नहीं जाएंगे।